नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पाथफाइंडर में। बायोलॉजी के अंतर्गत हम लोगों ने पोषण का चैप्टर स्टार्ट किया था, जिसमें दो वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। पहले सेगमेंट में हम लोगों ने क्या-क्या शरीर के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, उसमें से कार्बोहाइड्रेट और फैट पढ़ा था। कल के चैप्टर में हम लोगों ने सेकंड सेगमेंट में Vitamins और प्रोटीन स्टार्ट किया था। प्रोटीन कंप्लीट हो गया था। Vitamins में हम लोगों ने बी कॉम्प्लेक्स तक पूरा जो है विटामिन का चैप्टर पढ़ लिया था। तो आज हमको विटामिन सी से स्टार्ट करना है। तो जिन्होंने आप में से जो भी जिन्होंने नहीं देखा है पहले दोनों चैप्टर, वो ज़रूर देख लीजिए, जिससे आपको जो है आगे की चीज़ें आसानी से समझ में आए और एक व्यवस्थित ढंग से आप जो है इस चैप्टर को समझ पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विटामिन सी। विटामिन सी को क्या कहते हैं? एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से जानते हैं। और इसका जो सबसे प्रमुख कार्य होता है, ऊतकों में सेल को परस्पर बांधे रखने का कार्य होता है। सेल में आपस में आपसी जो है जुड़ाव बनाते हैं। सेल के अंदर इंटरसेलुलर मटेरियल के मैट्रिक्स, कोलेजन फाइबर्स और हड्डियों के मैट्रिक्स तथा दांतों के डेंटिन के निर्माण को निर्माण करना और उनको सामान्य अवस्था में बनाए रखना इसका प्रमुख कार्य है। इसकी कमी से रोग कौन सा हो जाता है? स्कर्वी रोग हो जाता है, जो गम ब्लीडिंग से संबंधित, मतलब दांतों में में ब्लीडिंग से संबंधित है, मसूड़ों का रोग है। और विटामिन सी जो है, जितने भी खट्टे फल होते हैं, खासकर जो है जो नींबू वर्गीय फल होते हैं, सिट्रस वाले, उनमें पाया जाता है। जैसे नींबू, शर्करा और मौसमी जो है, इनमें जो है नींबू संतरा है, सॉरी ये शर्करा नहीं है, नींबू, संतरा और मौसमी जो है इनमें ये पाया जाता है। फिर आगे हम अब स्टार्ट करते हैं विटामिन जो घुलनशील होते हैं किसमें, फैट में, जिनको हम फैट सॉल्युबल Vitamins कहते हैं। तो इसमें पहला विटामिन जो है विटामिन ए होता है, जिसको हम कॉमनली रेटिनॉल के नाम से जानते हैं। ये अत्यधिक अनसैचुरेटेड अल्कोहल होता है जो फैट सॉल्युबल होता है। फिर पादपों में यानी पौधों में कैरोटीन पिगमेंट से इसका सिंथेसिस होता है, यानी कैरोटीन सिंथे जो पिगमेंट पौधों में पाया जाता है उससे ये बनता है। और जंतुओं में यानी एनिमल्स में लीवर तथा इंटेस्टाइनल म्यूकोसा से इसका जो है संश्लेषण होता है। अब इसके कार्य हम जानते हैं। तो जो आँखों में जो है विजुअल पिगमेंट्स होते हैं, इनके सिंथेसिस में ये भाग लेता है। इसकी कमी से जो है रतौंधी या जिसको हम नाइट ब्लाइंडनेस के नाम से जानते हैं, ये हो जाता है। अन्य रोग क्या हो जाते हैं? त्वचा आँखों की कार्निया आदि कोशिकाएं जो है सूखने लगती हैं, केराटिनाइजेशन होने लगता है, शिशुओं की जो है वृद्धि रुक जाती है, ग्लैंड्स जो हमारी बॉडी के हैं, ग्रंथियां, वो निष्क्रिय होने लगती हैं, मेल मेंबर्स में जनन क्षमता कम हो जाती है विटामिन ए की कमी से, और गुर्दों में पथरी का निर्माण होता है, यानी गुर्दों में पथरी पड़ जाती है। तो ये सब विटामिन ए की कमी से होने वाले प्रमुख रोग हैं। अब हम विटामिन डी, जिसको हम कैल्सीफेरॉल के नाम से जानते हैं, इसकी बात करते हैं। तो एनिमल्स में दो प्रकार के सक्रिय विटामिन डी होते हैं, एक होता है कोलीकैल्सीफेरॉल, एक होता है ऑर्गोकैल्सीफेरॉल। तो जो कोलीकैल्सीफेरॉल होता है, इसकी जो सिंथेसिस होती है या इसका जो निर्माण होता है, जंतु स्वयं त्वचा कोशिकाओं से करता है, और त्वचा कोशिकाओं में जो सेवन डिहाइड्रोकोलेस्ट्रॉल नामक पदार्थ होता है, उससे जो है इसका निर्माण होता है। इसीलिए कहा जाता है कि सूर्य की रोशनी में जब हमारी त्वचा सूर्य की रोशनी के संपर्क में आती है तो कोलीकैल्सीफेरॉल का निर्माण होता है, यानी विटामिन डी का निर्माण होता है। यह क्रिया सूर्य के प्रकाश में अल्ट्रावायलेट रेज के प्रभाव से होती है, अतः इसे धूप का विटामिन भी कहते हैं, क्योंकि धूप इसके लिए आवश्यक होती है। अब इसके जो है प्राप्ति के सोर्स क्या-क्या हैं, मक्खन, गुर्दा, जिगर, मछली का तेल इत्यादि में ये पाया जाता है विटामिन डी। ऑर्गोकैल्सीफेरॉल का जो सिंथेसिस होती है, ये सूर्य के प्रकाश में यूवी रेज के प्रकाश से ऑर्गेस्ट्रॉल नामक पदार्थ से ईस्ट सेल में होता है, यानी ये ईस्ट कोशिकाओं में होता है और इसके लिए ऑर्गेस्ट्रॉल नामक पदार्थ जो है चाहिए यूवी रेज की उपस्थिति में। ये विटामिन आहार नाल में, यानी हमारी एलिमेंट्री कैनाल में भोजन से फास्फोरस और कैल्शियम का अवशोषण कर लेता है, <clears throat> जो बहुत ज़रूरी होता है। अतः यह अस्थि और दांतों के निर्माण के लिए अति आवश्यक विटामिन है। इसकी कमी से क्या होता है, सूखा रोग, जिसको हम रिकेट्स कहते हैं, विटामिन डी की कमी से सूखा रोग हो जाता है। और टिटेनाई रोग में जो है कैल्शियम का उत्सर्जन बढ़ जाता है और विटामिन डी थ्री के अभाव में सीलियक रोग हो जाता है। तो ये सब जो है इसके प्रमुख रोग हो गए। फिर ऑस्टोमेलेसिया एक बीमारी है जो विटामिन डी की कमी से होती है। इसमें हड्डियां लचीली और कमज़ोर हो जाती हैं। अब हम बात करते हैं <clears throat> विटामिन ई की। विटामिन ई को हम टैकोफेरॉल कहते हैं। यह सेल मेम्ब्रेन की सुरक्षा करता है। जेनाइटल एपिथेलियम यानी जनन जो कोशिकाएं होती हैं, जनन ग्रंथियों की एपिथेलियम का निर्माण कर की वृद्धि करती हैं। पेशियों की क्रियाशीलता में सहायक होती हैं। इसकी कमी से इनफर्टिलिटी रोग हो जाता है, यानी मेल और फीमेल में जो है बांझपन या इनफर्टिलिटी हो जाती है।
फिर विटामिन के की हम बात करते हैं, जिसको नेफ्थोक्यूनोन्स नाम से जानते हैं। ये लीवर में प्रोथ्रोम्बिन नामक पदार्थ के सिंथेसिस में भाग लेता है। इसका दूसरा नाम क्या होता है? रक्त स्राव रोधी विटामिन, यानी ये एंटी हीमोफिलिक होता है। खून के जो है जो स्राव को होता है उसको ये रोकने का काम करता है और जो आंतों में जो बैक्टीरिया होते हैं वो भी विटामिन के की सिंथेसिस करते हैं। तो इस तरह से जो मेजर Vitamins थे वो हम लोगों ने पढ़े। अब Vitamins की जो हमारी दैनिक आवश्यकता होती है वो हम देखते हैं। तो विटामिन ए हमको जो है तीन हज़ार से चार हज़ार आयु होती है। आयु क्या होता है? इंटरनेशनल यूनिट, यानी Vitamins के लिए जो इंटरनेशनल यूनिट्स होती बनाई गई हैं विटामिन के नापन के लिए, तो वो जो है आयु के फॉर्म में इसको डिनोट करते हैं। फिर विटामिन बी वन जो है, जिसको हम थायमीन कहते हैं, ये एक से दो माइक्रोग्राम जो है इसकी आवश्यकता होती है शरीर में। विटामिन बी टू की जो है, बी टू की रिक्वायरमेंट 1.5 मिलीग्राम्स होती है। फिर विटामिन बी फाइव की जो है एक मिलीग्राम के लगभग। विटामिन बी फाइव को हम क्या कहते हैं? निकोटिनिक एसिड या नियोसिन और पीपी के नाम से इसको जानते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व जिसको हम साइनोकोबालामिन के नाम से जानते हैं, वन पॉइंट टू एम जी इसकी आवश्यकता होती है। फिर फोलिक एसिड और बी सिक्स जो है, इनके लिए कोई स्पेसिफिक जो है क्राइटेरिया नहीं सेट है। वहीं पर विटामिन सी की जो है बात करें तो ये पचास एम जी इसकी रिक्वायरमेंट होती है बॉडी में, यानी ये ज़्यादा मात्रा में चाहिए। और विटामिन डी जो है चार सौ से आठ सौ इंटरनेशनल यूनिट यानी आयु की रिक्वायरमेंट होती है। तो Vitamins के बाद जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्या होता है शरीर में? मिनरल्स का होता है, क्योंकि जैसे ही जित-, जितना इंपॉर्टेंट रोल Vitamins का होता है उसी तरह से शरीर में खनिज लवण या मिनरल्स का भी जो है पोषण में बहुत बड़ा रोल होता है। तो शरीर, जीवों के शरीर में मिनरल्स जो है अत्यंत अल्प मात्रा में आवश्यक होता है। इनको दो कैटेगरीज में बांट सकते हैं, जो थोड़ा ज़्यादा आवश्यकता होती है जिनको, उनको हम बल्क मिनरल्स कहते हैं, और जो बहुत कम जो है मात्रा में आवश्यक होते हैं उनको हम ट्रेसेज के नाम से जानते हैं। तो बल्क वालों की बात करें तो सबसे पहले कैल्शियम जो आता है, जो 500 सौ एम जी लगभग इसकी रिक्वायरमेंट होती है बॉडी में। तो दूध, पनीर, फली और अनाज ये इसके जो है कैल्शियम के प्रमुख स्रोत हैं। इसका महत्व क्या है? दांतों एवं हड्डियों की रचना, रुधिर में स्कंदन यानी ब्लड क्लॉटिंग, नर्व्स और मसल्स का जो है कार्य का संचालन, ये सब कैल्शियम पे डिपेंड करता है। इसकी कमी से जो है दांत एवं हड्डियां दुर्बल हो जाती हैं और शरीर की जो है स्टंटेड ग्रोथ होती है, यानी कुंठित वृद्धि होती है। फिर दूसरा जो है बल्क मिनरल कौन सा है? फास्फोरस है, जिसको हम पी से डिनोट करते हैं। इसकी रिक्वायरमेंट भी लगभग 500 सौ एम जी होती है। ये दूध, मांस और अनाज इसका स्रोत है। इसका, इसका भी महत्व दांतों और हड्डियों की रचना में होता है।
शरीर में जो क्षार और अम्ल यानी एसिड और बेस बेस का बैलेंस होता है वो भी फास्फोरस के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। उसके अलावा एटीपी, डीएनए, आरएनए इन सब का घटक जो है फास्फोरस होता है। इसकी कमी से दांत एवं हड्डियां जो है दुर्बल हो जाती हैं। सल्फर की लगभग तीन एम जी आवश्यकता होती शरीर में और भोजन की कई अनुबद्ध प्रोटीन इससे बनाई जाती हैं। फिर कमी जो है क्या होती है, प्रोटीन की कमी हो जाती है सल्फर की कमी से, क्योंकि सल्फर जो है प्रोटीन का ही एक अवयव होता है और शरीर की वृद्धि एवं कार्य की जो है इसकी कुंठित हो जाती है यानी स्टंटेड ग्रोथ हो जाती है। फिर पोटेशियम जिसको के से डिनोट करते हैं, इसकी लगभग दो एम जी की आवश्यकता होती है। ये मांस, दूध, फल, अनाज और सब्जी में प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। इसका कार्य जो है अम्ल और क्षार का संतुलन यानी एसिड बेस का संतुलन करना है शरीर में, वाटर जल का संतुलन करना है और तंत्रिकाओं यानी नर्व नर्वस सिस्टम की जो कार्यकी है उसको नियंत्रित करना, ये भी पोटेशियम का एक प्रमुख कार्य है। इसकी कमी से उच्च रक्तचाप यानी हाई बीपी की बीमारी हो जाती है और पेशियों में दुर्बलता आ जाती है और अंगघात यानी पैरालिसिस जो है हो सकता है। क्लोरीन जिसको हम सीएल से डिनोट करते हैं, इसकी आवश्यकता लगभग two three point two M G होती है। ये एसिड बेस के संतुलन में भाग लेता है और एच सी एल जो होता है, जो हमारे जो है गैस्ट्रिक जूसेस में सिक्रीट होता है, उसका एक प्रमुख घटक है। इसकी कमी हो जाने पर शरीर में भूख की कमी हो जाती है और पेशियों में ऐंठन होती है। फिर सोडियम, सोडियम बहुत महत्वपूर्ण है, जो तीन पॉइंट दो एम जी इसकी लगभग आवश्यकता होती है। एसिड बेस संतुलन इसका भी प्रमुख कार्य है। हाई बीपी, भूख की कमी और पेशियों में ऐंठन इसकी कमी से हो सकता है। मैग्नीशियम तीन पॉइंट पाँच एम जी लगभग रिक्वायरमेंट होती है इसकी। अनाज, हरी सब्जियों में ये पाया जाता है और इसका जो है शरीर की उपापचयी क्रियाओं यानी मेटाबॉलिज्म में अत्यधिक महत्व होता है और तंत्रिका तंत्र की कार्यकी जो है इसकी कमी से प्रभावित हो जाती है। अब ट्रेसेज एलिमेंट की बात करते हैं, जो ऐसे एलिमेंट जिनकी बहुत कम मात्रा में रिक्वायरमेंट होती है शरीर को, तो लोहा यानी बी, ये लगभग बीस एम जी की रिक्वायरमेंट होती है इसकी। और गर्भवती महिलाओं की बात करें तो इसकी रिक्वायरमेंट लगभग चालीस एम जी की हो जाती है। इसीलिए गर्भवती महिलाओं को कहा जाता है कि आपको जो है आयरन की जो है एक्स्ट्रा अलग से गोलियां खानी होती हैं ऊपर से। तो इसके प्रमुख स्रोत क्या हैं? मांस, अंडा, फली, अनाज, हरी सब्जियां, ये इसके प्रमुख स्रोत हैं। लोहा क्या करता है? आयरन हीमोग्लोबिन तथा साइटोक्रोम एंजाइम का घटक होता है। हीमो हीमोग्लोबिन में आयरन पाया ही जाता है, आप जानते हैं। और इसकी कमी से जो है हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, जिससे शरीर में एनीमिया हो जाता है यानी रक्त अल्पता की बीमारी हो जाती है। फिर फ्लोरीन की बात करें, फ्लोरीन जो है समुद्री जल, पीने वाले जल में पा, पाया जाता है और हड्डियों और दांतों की सुरक्षा करता है। इससे फ्लोरोसिस नामक जो है बीमारी हो जाती है इसकी कमी से।
आयोडीन बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेस एलिमेंट है, जो नमक, समुद्री भोजन और पनीर और दूध में पाया जाता है। ये थायरॉक्सिन हार्मोन का घटक होता है। इसकी कमी से घेंघा रोग हो जाता है और जड़ मानवता नामक रोग हो जाता है और 150 माइक्रोग्राम इसकी लगभग शरीर में आवश्यकता होती है। जड़ मानवता जो रोग है ये बच्चों में जो है वृद्धि रुक जाने को बोलते हैं। इससे शरीर में जो है बौनापन आ जाता है और बच्चों का विकास रुक जाता है, तो ये थायराइड की कमी से होता है। कोबाल्ट की बात करते हैं, जिसको सीओ से डिनोट करते हैं। दूध, पनीर, मांस जिसका प्रमुख स्रोत है, 150 माइक्रोग्राम इसकी लगभग आवश्यकता होती है। और विटामिन बी ट्वेल्व का ये घटक होता है, विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है कोबाल्ट, ये बहुत बार पूछा जा सकता है। और कोबाल्ट की कमी से क्या हो जाता है, शरीर में एनीमिया रोग हो जाता है। फिर सेलेनियम की बात करते हैं, सेलेनियम की रिक्वायरमेंट लगभग 70 माइक्रोग्राम होती है शरीर में। ये समुद्री मांस और अनाज में पाया जाता है और विटामिन ई का सहायक जो है तत्व होता है ये। इसकी कमी से क्या होता है, पेशियों में, मांसपेशियों में ऐंठन होती है। फिर क्रोमियम, जिसको सी आर से डिनोट करते हैं, इसकी रिक्वायरमेंट लगभग 120 माइक्रोग्राम होती है। ये ईस्ट में और समुद्री भोजन में पाया जाता है और इसका जो है मेटाबॉलिज्म में महत्वपूर्ण स्थान होता है। इसकी कमी से ऊर्जा उत्पादन में गड़बड़ियाँ हो जाती हैं, यानी ऊर्जा उत्पादन के प्रोसेस में प्रॉब्लम आ जाती है। मॉलिब्डेनम, जिसको एम ओ से डिनोट करते हैं, यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, ये अनाज की फलियों में पाया जाता है और इससे क्या होता है, इसकी कमी से उत्सर्जन यानी जो है एक्सक्रीशन में अनियमितताएं आ जाती हैं। अब हम शरीर के घटक की बात करते हैं कि शरीर में <clears throat> कौन-कौन सी चीज़ किस-किस जो है रेशियो में पाया जाता है। तो जल जो है सत्तावन से पैंसठ परसेंट तक लगभग पाया जाता है, प्रोटीन लगभग चौदह परसेंट पाया जाता है, फैट या वसा जो है बारह परसेंट, कार्बोहाइड्रेट एक परसेंट के लगभग, और खनिज और Vitamins जो है ये मिलाकर जो है मिनरल्स और Vitamins लगभग सात परसेंट जो है भाग बनाते हैं। अब जो कुछ हम लोगों ने पढ़ा है ऊपर उस पर इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स क्या हैं जो एग्जाम्स में पूछे गए हैं, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिएगा। मानव में हड्डियों एवं दांतों की दृढ़ता क्यों होती है? कैल्शियम फॉस्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट के निक्षेपण से होती हैं। हड्डियों और दांतों की संरचना एवं दृढ़ता मैग्नीशियम की के लिए मैग्नीशियम की आवश्यकता होती है। आयरन और पोरफायरिन के संयोजन से हीम बनता है, यानी आयरन बनता है जो कि आरबीसी की हीमोग्लोबिन तथा पेशियों की मायोग्लोबिन का घटक होता है। हीमोग्लोबिन रुधिर में ऑक्सीजन का परिवहन करती है और इसकी कमी से एनीमिया नामक रोग हो जाता है।
आयोडीन थायरॉक्सिन हार्मो, हार्मोन हार्मोन का एक घटक होता है। इसकी कमी से थायराइड ग्लैंड फूलकर बड़ी हो जाती है, जिसे ग्वाइटर या घेंघा रोग के नाम से हम जानते हैं। कोबाल्ट क्या होता है? विटामिन बी ट्वेल्व का घटक होता है और विटामिन बी ट्वेल्व को क्या कहते हैं? साइनोकोबालामाइन कहते हैं। सोडियम पोटेशियम क्लोराइड आयन जो है सेल मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी में मुख्य भूमिका होती है तथा तंत्रिकीय आवेगों के प्रसारण में भी इनकी भूमिका होती है। तो सेल मेम्ब्रेन की परमेबिलिटी से क्या अर्थ है? जो सेल एक सेल एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, तो अगर बाहर से सेल को जो है कोई ट्रांसपोर्टेशन करना है किसी खनिज लवण का या किसी जो है खाद्य पदार्थ का, तो उसके लिए जो है जो चैनल का काम करते हैं वो सोडियम, पोटेशियम और क्लोराइड जो है उसके आवागमन में इंटरसेलुलर स्पेसेस से जो है सेल्स में की प्रमुख भूमिका होती है। फिर कैल्शियम जो है पेशीय संकुचन के लिए आवश्यक है और रक्त की जो है थक्का जमने में इसकी जो है आवश्यकता होती है। फास्फोरस, क्लोरीन और पोटेशियम के आयन एसिड बेसिस से संतुलन में मदद करते हैं। दांतों का इनेमल बनाने और दांतों तथा हड्डियों की सुरक्षा करने के लिए फ्लोरीन नामक जो ट्रेस एलिमेंट है इसकी बहुत आवश्यकता होती है। राइबोसोम को दो भागों में जोड़ने तथा पृथक करने की प्रक्रिया क्या होती है में मैग्नीशियम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मैंने जब आपको सेल वाली पूरा पढ़ाया था बायोलॉजी में तो उसमें राइबोसोम को बताया था कि राइबोसोम जो है दो यूनिट से मिलकर बनता है, जिसके कारण उसका नाम सेवेंटी एस और एट्टी एस होता है। तो जो यूनिट्स होती हैं राइबोसोम की, दो छोटी और बड़ी, वो जो आपस में जुड़ती हैं वो मैग्नीशियम की मदद से जुड़ती हैं। बोरान जो है हड्डियों के बनने में सहायता करता है। क्लोरो क्रोमियम क्लोरी क्रोमियम जो है इंसुलिन हार्मोन के कार्य को प्रभावित करता है। किस अनाज में कैल्शियम की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो गेहूं में कैल्शियम सर्वाधिक पाया जाता है। शीर्ष कैल्शियम युक्त पदार्थ कौन कौन से हैं जिनमें कैल्शियम जो है अधिक मात्रा में पाया जाता है? तो पनीर, सोयाबीन, नारियल, सूर्यमुखी, पान का पत्ता और भैंस का दूध, इनमें कैल्शियम जो है प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। फास्फोरस कहाँ कहाँ पाया जाता है? सबसे ज़्यादा सोयाबीन में पाया जाता है, उसके बाद सूरजमुखी, पनीर, काजू और मूंग की दाल में फास्फोरस पाया जाता है। आयरन सबसे ज़्यादा लीवर में पाया जाता है, फिर मेथी, सब्जी, पुदीना, पान का पत्ता और सोयाबीन में पाया जाता है। फिर आयोडीन की कमी से जो प्रमुख रोग होते हैं उनके बारे में हम जान लेते हैं। तो इसको मैंने ऊपर बताया भी था, लेकिन जड़ मानवता, जैसा कि मैंने बताया था कि बच्चों में बौनापन आ जाता है, यानी ड्वार्फिज्म हो जाती है, इसको जड़ मानवता कहते हैं। और ये थायरॉक्सिन जो होता है उसकी कमी से होता है। मिक्सोडेमा एक बीमारी होती है जो थायरॉक्सिन की कमी से बच्चों में होती है। इसमें क्या होता है, शरीर का तापक्रम जो है कम हो जाता है, ब्लड प्रेशर लो हो जाता है और थकान बहुत जल्दी लगती है। ग्वाइटर या घेंघा जो है इसमें जो है गर्दन फूलकर मोटी हो जाती है। फिर अगला रोग क्या है, हसीमेटेटो। ये थायरॉक्सिन का स्राव बिल्कुल कम हो जाता है, तब जो है हसीमिटोटो हो जाता है। फाइबर क्या होता है, फाइबर भी हमारे भोजन का एक मुख्य घटक है। तो भोजन का प्रमुख अंग है जो इसमें भोजन की मात्रा को बढ़ाता है। फाइबर से किसी प्रकार की ऊर्जा नहीं प्राप्त होती है। फाइबर पृथ्वी पर पाया जाने वाला सर्वाधिक जो है मात्रा का पॉलीसेकेराइड है। फाइबर भी दो तरह के होते हैं, एक पानी में घुलनशील होता है, एक पानी में अघुलनशील होता है, यानी वाटर सॉल्युबल और वाटर इनसॉल्युबल। तो वाटर सॉल्युबल जो है कौन-कौन से हैं, पेक्टिन है, गम है और म्यूसिलेज, ये जो है वाटर सॉल्युबल फाइबर्स हैं। और वाटर इनसॉल्युबल यानी पानी में अघुलनशील कौन-कौन से होते हैं, सेलुलोज, हेमी सेलुलोज और लिग्निन, ये जो है पानी में अघुलनशील होते हैं। पानी अवशोषण की क्षमता रेशे में अपने वजन से पंद्रह गुना ज़्यादा होती है। मतलब फाइबर जो है, अब अगर जो वाटर सॉल्युबल है तो जितना उसका वजन है उससे पंद्रह गुना तक वो पानी का अवशोषण करता है तथा कब्ज की शिकायत नहीं होती। तो जो लोग भी भोजन में फाइबर्स कम लेते हैं उनको जो है पेट संबंधी बीमारियां विशेषकर कब्ज हो जाती है। रेशे से कोलेस्ट्रॉल की मात्रा शरीर में नियंत्रित रहती है। रेशे की अधिकता वाला भोजन रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को कम कर देता है, यानी हमारे डायबिटीज़ जिनको होता है वो नियंत्रण में रहती है। अतः आंतों में पैलिक या ट्यूमर बनने की संभावना कम हो जाती है। फिर हम बात करते हैं संतुलित आहार क्या होता है, balanced Diet जो है, इससे भी क्वेश्चन बहुत आते हैं। तो मानव स्वास्थ्य के लिए वही भोजन आवश्यक है जिसमें carbohydrate, protein, fat, mineral, vitamin उचित मात्रा में हो। डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पोषक तत्व तथा ऊर्जा के मात्रक निर्धारित करता है। पोषकों के ऑक्सीकरण से प्राप्त ऊर्जा के आधार पर इनका निर्धारण होता है। <clears throat> अब हम देखते हैं कि किससे कितनी ऊर्जा मिलती है, ये क्वेश्चन बहुत आते हैं, इसको ध्यान से देखिएगा। तो पोषक पदार्थ पहला हम देखते हैं प्रोटीन। प्रोटीन की अगर एक ग्राम मात्रा जो है इसको हम बर्न करते हैं तो इससे चार दशमलव एक कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। वहीं पर कार्बोहाइड्रेट की अगर हम एक ग्राम मात्रा को जो है इसका ऑक्सीकरण कर देते हैं तो चार दशमलव एक कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। यानी प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त होने वाली ऊर्जा समान होती है। फैट के एक ग्राम से नौ दशमलव एक कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है जो सर्वाधिक होती है। तो इसको ध्यान रखिएगा कि सबसे ज़्यादा जो है कैलोरीज फैट से प्राप्त होती है, लेकिन फैट जो है सबसे पहले बर्न नहीं होता, सबसे पहले शरीर में कार्बोहाइड्रेट का अपघटन होता है। कार्बोहाइड्रेट जब ख़त्म हो जाती है तब फैट का होता है, और सबसे लास्ट में जो है जब शरीर बिल्कुल आ, बिल्कुल भोजन नहीं पाता कहीं से, और शरीर तब जाके जो है प्रोटीन का अपघटन शरीर में शुरू हो जाता है, जिससे शरीर जो है बिल्कुल कमज़ोर होने लगता है। जो भारतीय भोजन है उसमें खाद्य पदार्थों का क्या प्रभाग जो है जो रिकमेंडेड है, तो प्रोटीन जो है पंद्रह परसेंट होना चाहिए खाद खाने में, कार्बोहाइड्रेट साठ से पैंसठ परसेंट होना चाहिए और फैट की मात्रा जो है पच्चीस से तीस परसेंट होना चाहिए। ये भारतीय भोजन के लिए रिकमेंडेशन है। खाद आहार में खनिज पदार्थों यानी मिनरल्स की कितनी आवश्यकता होनी चाहिए दैनिक, तो औसत आदमी में आयरन जो है चौबीस माइक में चौबीस एम जी और वहीं पर कैल्शियम जो है साढ़े चार सौ एम जी, ये दैनिक मात्रा है, मतलब डेली एक दिन में इतना हमको आवश्यकता होती है। औसत महिला जो है अगर जो है एक नॉर्मल महिला उसको बत्तीस एम जी आयरन की और चार सौ पचास एम जी जो है कैल्शियम की आवश्यकता होती है। गर्भवती महिला को चालीस एम जी आयरन की आवश्यकता होती है और कैल्शियम की आवश्यकता बहुत हाई होती है, लगभग एक हज़ार एम जी। फिर जो वर्क होता है मनुष्य का, जो जितना काम करता है उसके आधार पर जो है कैलोरी की ऊर्जा की आवश्यकता शरीर को कितनी होती है ये हम देख लेते हैं। तो जो बैठकर काम करते हैं व्यक्ति जो है वो उनको स्त्रियों में इक्कीस सौ कैलोरी और पुरुषों को पच्चीस सौ कैलोरी की आवश्यकता होती है प्रतिदिन। साधारण काम करने वाले स्त्रियों को पच्चीस सौ कैलोरी और पुरुषों को तीन हज़ार कैलोरी। कठिन काम करने वाले यानी परिश्रम वाले काम करने वाले व्यक्ति स्त्रियों को तीन हज़ार कैलोरी और पुरुषों को लगभग छत्तीस सौ कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता डेली होती है। संतुलित आहार की एक तालिका जो डब्ल्यू एच ओ द्वारा रिकमेंड की जाती है उस, उसको देख लीजिए। तो अनाज जो है अगर ये प्रतिग्राम प्रतिदिन के हिसाब से बनाया गया है जो है, तो अनाज जो है स्त्रियों के लिए तीन सौ पचास ग्राम, वहीं पुरुषों के लिए साढ़े चार सौ से चार सौ पचहत्तर ग्राम। दालों की आवश्यकता लगभग सत्तर ग्राम होती है स्त्रियों में, पुरुषों में अस्सी ग्राम। पत्तेदार सब्जियां एक सौ पचास ग्राम, पुरुषों में सौ ग्राम। जड़ वाली सब्जियां सत्तर ग्राम और पचहत्तर ग्राम बराबर होती हैं और अन्य सब्जियां स्त्री और पुरुष में पचहत्तर ग्राम दोनों बराबर होती हैं। फलों की आवश्यकता भी बराबर होती है तीन सौ पचास ग्राम। दूध जो है महिलाओं को ढाई सौ ग्राम और पुरुषों को भी ढाई सौ ग्राम। वसा पैंतीस ग्राम और चीनी या गुड़ जो है ये पैंतीस ग्राम जो है स्त्री और पुरुष दोनों की डेली जो है संतुलित आहार में रिक्वायरमेंट होती है।
अब ये टेबल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, इसको अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा। विभिन्न पोषक तत्वों की जो मात्रा होती है, किन किन चीज़ों में क्या क्या चीज़ें पाई जाती हैं, इसमें आपको पूरा नहीं पढ़ना है, हाईएस्ट देखना है। तो अंडे में जो है सबसे मात्रा ज़्यादा मात्रा में जल तो वैसे भी लगभग हर खाद्य पदार्थ में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तो सबसे ज़्यादा अंडे में क्या पाया जाता है? प्रोटीन पाया जाता है, उसके बाद वसा पाई जाती है। बाकी चीज़ें जो है कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल नहीं पाया जाता है। फिर मांस जो होता है उसमें जो है चौदह दशमलव सात प्रतिशत वसा पाई जाती है, जो सर्वाधिक होता है। मछली में प्रोटीन सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है सोलह परसेंट में। दूध में क्या पाया जाता है? जल की मात्रा सर्वाधिक होती है। उसके बाद अगर सर्वाधिक की बात करें तो दूध में कार्बोहाइड्रेट चार दशमलव नौ परसेंट जो सर्वाधिक मात्रा में होता है। चावल में कार्बोहाइड्रेट छिहत्तर परसेंट पाया जाता है, जो कि अधिक मात्रा होती है। इसीलिए कहा जाता है कि जो डायबिटीज़ के रोगी हैं उनको चावल जो है कम से कम खाना चाहिए। गेहूं में मिनरल्स अत्यधिक मात्रा में पाए जाते हैं, यानी दो परसेंट मिनरल्स पाए जाते हैं, यानी जितने भी मिनरल्स का यहाँ चार्ट है उसमें सबसे ज़्यादा दो परसेंट जो है मिनरल्स गेहूं में पाया जाता है। वहीं पे बात करें मक्का में, तो मक्का में कार्बोहाइड्रेट यानी 79 परसेंट पाया जाता है और मिनरल्स जो है सेकंड प्लेस पर है, यानी 1.3 परसेंट जो है। आलू में 21 परसेंट कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जो कार्बोहाइड्रेट का एक अच्छा स्रोत है। तो इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने जो है आहार यानी Human Nutrition को पूरी तरह से आज जो है पढ़ लिया है। अगर इसमें कोई पॉइंट छूटे होंगे तो उसको मैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो अलग से कराता हूँ उसमें मैं उसको शामिल करके आपका कंप्लीट करा दूंगा। तो वीडियो सीरीज ये आज यहाँ पर कंप्लीट होती है। अब हम Biology का इसी तरह से नेक्स्ट चैप्टर लेंगे, उसको भी फुल डिटेल में पढ़ेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, नमस्कार। जो नए व्यूवर्स हैं उनसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको रेगुलर अपडेट्स चैनल के मिलते रहें। नमस्कार, धन्यवाद।